अब हम कक्षा 10 विज्ञान के अध्याय 3 के अभ्यास से क्वेश्चन नंबर 12 को देखने वाले हैं। कारण बताइए, प्लेटिनम सोना एवं चांदी का उपयोग आभूषण बनाने के लिए किया जाता है। इसी तरह से तीन प्रश्न और हैं। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं कि प्लेटिनम सोना एवं चांदी का उपयोग आभूषण बनाने के लिए क्यों किया जाता है। ठीक है, तो देखिए क्यों, क्यों किया जाता है, क्योंकि ये धातुएं अक्रियाशील धातुएं होती है, यानी कि ये आसानी से जल के साथ या वायु के साथ क्रिया नहीं करती और नहीं करेगी तो ये संक्षारित नहीं होगी, यानी इन पे जंग नहीं लगेगी। अच्छा, आपने देखा होगा तो लग जाती है, पर लेकिन बहुत दिनों के बाद, लंबी प्रक्रिया के बाद, इसलिए इनका उपयोग आभूषण बनाने में किया जाता है। बस इतना सा लिखना है, क्योंकि ये धातुएं अक्रियाशील धातुएं होती है तथा ये आसानी से संक्षारित नहीं होती, इसलिए इनका उपयोग आभूषण बनाने के लिए किया जाता है। इसके बाद में जो आपका दूसरा क्वेश्चन है, वहाँ कारण बताओ मैं उसी में सोडियम, पोटेशियम और लीथियम को तेल के अंदर संग्रहित किया जाता है, यानी कि मिट्टी के तेल के अंदर रखा जाता है। क्यों रखा जाता है? क्योंकि आपने देखा होगा, मैंने एक वीडियो में बताया था अभी इसे सोडियम के बारे में कि सोडियम एक बहुत ही क्रियाशील धातु है। ये यदि वायु में इसे खुला छोड़ दें तो ये क्या करती है, ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके आग पकड़ लेगी। इसलिए इन्हें सुरक्षित रखने के लिए मिट्टी के तेल के अंदर संग्रहित किया जाता है। तो इसी तरह ये पोटेशियम और लीथियम भी है, तो ये बहुत सबसे अधिक क्रियाशील धातु है। ये धातु इतनी तेज अभिक्रिया करती है कि खुले में रखने पर आग पकड़ लेगी, इसलिए इन्हें सुरक्षित रखने के लिए केरोसिन में डुबोकर रखा जाता है। तो बहुत ही सिंपल है, कुछ नहीं लिखना है, आपको समझना है बेसिक लेवल से क्या अंदर है। ये बोल रहा है कि देखिए सबसे अधिक क्रियाशील धातु है और साहब इतनी तेज अभिक्रिया करती है कि खुले में छोड़ेंगे तो आग पकड़ लेगी, तो भैया सुरक्षित रखने के लिए इसे केरोसिन में डुबोकर रखेंगे। ठीक है, चलिए तीसरा कारण बताओ, प्रश्न है आपका, एल्यूमिनियम अत्यंत अभिक्रियाशील धातु है, फिर भी इसका उपयोग खाने बनाने में क्यों किया जाता है? मतलब खाना बनाने के जो बर्तन हैं उनमें एल्यूमिनियम का उपयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि देखिए एल्यूमिनियम धातु ना तो ठंडे में और ना ही गर्म जल में क्रिया करती है, क्योंकि खाना बनाएंगे तो ठंडा या फिर गर्म दोनों तरह का माहौल उसे सहन करना होगा। तो एल्यूमिनियम जो धातु है वो ना तो ठंडे जल में और ना गर्म जल में क्रिया करेगी, इसलिए यहाँ धातु क्या है, उष्मा की सबसे अच्छी सुचालक धातु मानी जाती है। इसका उपयोग खाना बनाने में किया जाता है। ठीक है, क्यों किया जाता है इसका उपयोग? क्योंकि ये ना तो ठंडे जल में ना ही गर्म जल में क्रिया करेगी, और उष्मा की क्या हो गई फिर ये सबसे अच्छी सुचालक धातु, इसलिए इसका उपयोग किसमें हो गया है, खाना बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, चलिए इसके बाद में इसी में ही आपका डी नंबर में एक कारण बताओ क्वेश्चन और है। निष्कर्षण प्रक्रम में कार्बोनेट एवं सल्फाइड अयस्क को ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है। क्यों किया जाता है? क्योंकि ऑक्साइडों का अपचयन करके धातु आसानी से निष्कर्षित किया जा सक, की जा सकती है। तो ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं, बाकी जो तीन क्वेश्चन थे वहाँ बड़े इंपॉर्टेंट थे, उनको आपने अच्छे से कंप्लीट कर लिया होगा। यदि इनका स्क्रीनशॉट आपने नहीं लिया है तो यहाँ से आप इनका स्क्रीनशॉट लेना आरंभ करिए और अच्छे से नोट करिएगा। नोट्स सहित सारे क्वेश्चन आंसर जो भी मैं पढ़ाता हूँ आपको नोट्स सहित उपलब्ध कराया जाता है ताकि आप अच्छे से अंक प्राप्त कर सके। फिर भी कोई समस्या रहती है तो कमेंट कर सकते हैं आप, और यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है।